piles, बवासीर, ये मुख्य दो प्रकार के होते हैं, एक खूनी और एक बादी। इसकी stage first, second, third, fourth तक के होते हैं। पहला स्टेज में क्या होता है कि हल्का फुल्का दाने मस्से बनते हैं, हल्की एलर्जी, खुजली, इचिंग होती है तो लोग ध्यान नहीं देते, पता नहीं चलता। दूसरा स्टेज में क्या होता है कि बच्चे जब बड़े हो जाते हैं, ब्लड आना शुरू हो जाता है या तो दर्द होना शुरू होता है। जो खूनी बवासीर है उसमें ब्लड आना शुरू हो जाता है, बूंद बूंद टपकने लगता है, और जो बादी है जिसमें दर्द पेन शुरू हो जाता है। आप लाइटिंग करते हैं तो उसमें दर्द शुरू हो जाता है, मल त्याग करते समय ब्लडिंग शुरू हो जाता है या दर्द शुरू हो जाता है। धीरे धीरे अगर इस समय आप इलाज नहीं करते हैं फर्स्ट या सेकेंड टाइम में, तो यही स्टेज धीरे धीरे बढ़ता रहता है। धीरे धीरे बढ़ने के बाद थर्ड स्टेज आ जाता है। थर्ड स्टेज आता है तो मस्से धीरे धीरे आपके गुदा द्वार से बाहर आने लगता है, मल द्वार से बाहर आने लगता है और फिर ज़्यादा पेनफुल होने लगता है, ज़्यादा दर्द होने लगता है या ज़्यादा ब्लडिंग आने लगता है। जब मस्से अंदर होते हैं जब तक, तब तक तो आपके हल्का फुल्का दर्द हुआ, ठीक हो गया, लेकिन जब ये ज़्यादा बढ़ जाता है, थर्ड स्टेज में आ जाता है, तो ये बच्चे बाहर आ जाते हैं और इसका इलाज नहीं करेंगे तो आपका प्रॉब्लम बढ़ती जाएगी। जैसे में कि इसका खून ज़्यादा निकलने लग जाना या ज़्यादा इचिंग होना, ज़्यादा खुजली होना, दर्द ज़्यादा होना, दिक्कत बढ़ जाती है। चौथे स्टेज में क्या होता है कि ये मस्सा बहुत ज़्यादा विकराल रूप ले लेता है और इसमें जैसे इन्फेक्शन हो जाना ज़्यादा और इसके वजह से टीबी हो जाना, कैंसर हो जाना, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो कोशिश करें कि आपको piles है, बवासीर है तो डॉक्टर से दिखाएं, हिचके नहीं। आजकल यही होता है कि लोग शर्म के मारे अपने बीमारी को बताते नहीं, क्योंकि जगह ऐसी होती है लोग बात बताने में शर्माते हैं कि हमें piles है, बवासीर है, लोग क्या कहेंगे, क्या सुनेंगे। तो इस आपको अगर बवासीर हो गई है तो आप शर्माएं नहीं, डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें और अपना इलाज कराएं। क्योंकि आप पहला और दूसरा स्टेज में तो हो सकता है कि आपकी परहेज कर लेंगे बढ़िया से, दवाइयाँ खा लेंगे तो ठीक हो जाएगा, लेकिन थर्ड स्टेज, जब थर्ड स्टेज आता है तो इसका ऑपरेशन होता है, कई तरीके से होता है। आयुर्वेद में हम लोग छार सूत्र द्वारा करते हैं इसके ऑपरेशन। कई बार ज़्यादा बढ़ जाता है तो कट भी लगाना पड़ता है। तो कोशिश करें कि आपकी शुरुआती लक्षण दिखाई दे तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें और इसका इलाज कराएं। बवासीर होने का कारण क्या-क्या है? बवासीर होने का कारण जो है आपकी दिनचर्या खराब होना, आपकी पाचन तंत्र को दुरुस्त नहीं होना, आप मल त्याग करते समय ज़्यादा जोर लगाते हैं या आपकी कॉन्स्टिपेशन रहती है, लैट्रिन खुल के नहीं आती और आप ज़्यादा जोर लगाते हैं, तो ये एक मुख्य कारण है।
आप सफाई नहीं रखते हैं उस जगह को, आप मल द्वार को बढ़िया से सफाई करें, अच्छी तरह से साफ़ सुथरा रखेंगे तो ये होने का कम चांस रहेगा। दूसरा कारण है आपकी वज़न ज़्यादा है, वेट ज़्यादा है, तब भी आपको piles होने की संभावना बढ़ जाता है, क्योंकि वेट ज़्यादा होने के कारण आपकी जो नसें हैं रेक्टम की जगह, वो नसें फूलने लग जाती है और आपकी वेट ज़्यादा होने से आपकी कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहती है, लेटरिन खुल के नहीं आती, तो उसका रीज़न भी है। ज़्यादा वज़न उठाना, ज़्यादा वेट उठाते हैं, ज़्यादा वज़न उठाते हैं तो भी ऐसी स्थिति में आपकी piles होने की संभावना बढ़ती है। आप एक जगह बैठे रहना, जैसे सॉफ्ट जगह है, आप हार्ड जगह बैठते हैं, स्टूल वगैरह में ज़्यादा लगातार बैठते हैं, तो भी इसका मुख्य कारण है आपको बवासीर हो सकता है। आजकल फास्ट फूड बहुत ज़्यादा खाते हैं, जिसमें तेल मिर्च मसाला बहुत ज़्यादा होता है, जंक फूड ज़्यादा होता है, तो एक रीज़न ये भी है जो आपकी बवासीर हो सकता है, उसके वजह से आपके बहुत ज़्यादा कष्टदायक होती है। तो कोशिश करें फास्ट फूड ना खाएं, आप नेचुरल तरीके से खाएं, जैसे फल फ्रूट ज़्यादा खाएं, फाइबर वाले चीज़ ज़्यादा खाएं, जिससे आपको piles की प्रॉब्लम ना हो और अगर है तो वो नुकसान ना करे। और बवासीर होने का जो कारण है वही इसका इलाज है लगभग। जैसे कि आप ज़्यादा जंक फूड ना खाएं, फाइबर चीज़ें ज़्यादा लें, ज़्यादा देर बैठे नहीं एक जगह पे, आप स्टूल पास करते समय जोर ना लगाएं और अच्छी तरह से क्लीन करें, सफाई रखें। लैट्रिन वाले जगह पे आप अच्छी तरह से सफाई रखें, सफाई करें। बहुत इचिंग है, इन्फेक्शन है तो आप थोड़ी गर्म पानी से भी धो सकते हैं सर्दियों में। आपको piles की प्रॉब्लम शुरुआती है तो सफाई के लिए अगर आपके पास साधन है तो अच्छी तरह सफाई करें। दूसरी चीज़, अगर आपको ज़्यादा बढ़ रहा है तो आप क्या करें कि टब ले लें और टब में बैठ करके उसकी सेकाई करें। इसे सिट्ज बाथ कहते हैं, जिसमें आपको एक टब होती है, टब में आप गर्म पानी ले लें और उसमें बैठ करके आप अच्छी तरह से गुनगुने गर्म पानी ले लें, सहने तक पानी ले लें, उसके सेकाई करें। और ज़्यादा है, जख्म है तो उसमें थोड़ी सी पोटेशियम डाल करके आप उसको सेकाई करेंगे तो आपकी piles बहुत जल्दी आराम मिलेगा, piles की प्रॉब्लम जल्दी ठीक होगा। या आप उस जगह कोई इचिंग का क्रीम भी लगा सकते हैं अगर शुरुआती दौर में आपको ये चीज़ें प्रॉब्लम है तो। आप कोशिश करें कि आपका पेट साफ रहे, डाइजेशन की प्रक्रिया ठीक रहे, कॉन्स्टिपेशन ना हो। कोई लैक्सेटिव लेते हैं तो कोशिश करें कि आप आयुर्वेद के हिसाब से लें, जो आपका ज़्यादा साइड इफेक्ट ना हो। और नेचुरली लैक्सेटिव के लिए आप फाइबर की मात्रा ज़्यादा ले लें तो आपके बहुत बढ़िया रहेगा, जिसमें आप सलाद ज़्यादा ले सकते हैं, फल फ्रूट ले सकते हैं, छिलके समेत फ्रूट ले सकते हैं। आप पानी ज़्यादा पिएँ तो आपकी डाइजेशन की प्रॉब्लम ठीक रहेगी, तो आपका piles को आराम मिलेगा और piles हो गया हो तो आपको दिक्कत कम होगी, और अगर piles नहीं है तो आपको आगे से piles होगा भी नहीं। तो कोशिश करें कि आप अपने डाइट प्लान बदलें और अपना इलाज कराएं। इसमें कई तरह से आयुर्वेदिक मेडिसिन्स भी आते हैं जो आप शुरुआती स्टेज में ले सकते हैं, जिसमें कुछ मेडिसिन है आप अपने पेट साफ करने के लिए ले सकते हैं, जैसे त्रिफला ले लें, उसमें बहुत बढ़िया चीज़ है पेट के लिए। आप जीरा उबाल करके ले सकते हैं, जीरा का पानी पी सकते हैं, हींग का पानी पी सकते हैं, जिससे आपकी एसिडिटी की प्रॉब्लम नहीं हो, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम नहीं होगी। आप थोड़ी बहुत योगा एक्सरसाइज भी कर सकते हैं, जिससे आपको hemorrhoids piles जो है, बवासीर है, वो ठीक हो जाएगा। इसको ठीक कैसे किया जाए? इसको ठीक करने के लिए हम लोग, पूरी टीम है हमारी, तो हम बहुत बढ़िया इसका ट्रीटमेंट करते हैं, जिसमें आपकी पूरी हिस्ट्री ली जाती है, आपकी कब से प्रॉब्लम है, आपकी डाइट प्लान क्या है, आप क्या खाते हैं, आपकी कॉन्स्टिपेशन तो नहीं रहता है, रीज़न क्या है, या कई बार ख़ानदानी बीमारी होती है, वो सारी रिपोर्ट लेकर के या टेस्ट करा करके हम लोग ब्लड टेस्ट वगैरह कराते हैं, उसमें इन्फेक्शन वगैरह देखते हैं, या इसकी आपका स्टूल कैसा रहता है, स्टूल का कलर भी पूछ सकते हैं, स्टूल में आपके ब्लड आता है या नहीं आता है वही पूछ सकते हैं। आपकी जांच करते हैं, इसमें दो तीन तरह की जांचें होती है जो आपको एनएस के मार्ग में जांच करेंगे, जो एक दो मशीन होती हैं उससे भी जांच कर सकते हैं। फिजिकल एग्जामिनेशन में आपकी डॉक्टर जो है सबसे पहले आपको एनएस की एग्जामिनेशन करेंगे, जैसे हम लोग करते हैं, ताकि हमें पता चल जाए कि हम कैसे ट्रीटमेंट करें और ये आपका जो piles है इंटरनल है या आउटर है, बाहर है, आपकी कोई गांठ है, मस्सा है, वो देखना ज़रूरी होता है। हमारे पास दो तरह के जांच करने के लिए, एक प्रोटोस्कोप जो होता है जो एनएस में डालकर जांच करते हैं, और एक रेक्टोस्कोप होता है जो रेक्टम में डालकर जांच करते हैं। सिग्मोइड स्कोपी जो रेक्टम में डाल करके जांच किया जाता है, जिसमें मस्से और गांठ का पता लग जाए। एनएस स्कोपी से भी जांच होती है, जिससे आपका एनएस की एरिया में क्या है, कितने मस्से हैं, उसको जांच करके पता करते हैं हम लोग। जांच किया जाता है दूरबीन द्वारा, जांच करके भी देखते हैं क्या स्टेज है, कौन से स्टेज में आपकी बवासीर है, piles है, तो उसके हिसाब से हम लोग इसका ट्रीटमेंट करते हैं। जैसे इसमें छार सूत्र द्वारा हम लोग बहुत बढ़िया इसका ट्रीटमेंट करते हैं और इसमें कोई ज़्यादा पेनफुल भी नहीं होता, कोई दर्द नहीं होता, कुछ दिन के लिए रेस्ट होते हैं, बाकी आप अपना काम पे जा सकते हैं रेगुलर और कर सकते हैं। तो बवासीर का मुख्य इलाज आपकी परहेज़ है, जो आप परहेज़ करेंगे, आप अपना डाइट चेंज करेंगे, आप डाइट में फाइबर की मात्रा बढ़ा देंगे, आपकी पेट ठीक रहेगा, कॉन्स्टिपेशन नहीं होगा, अम्लपित्त, एसिडिटी, गैस नहीं बनेगी, तो आपका बवासीर की प्रॉब्लम जो है, piles की प्रॉब्लम है, वो ठीक होगा और अगर आपको नहीं है तो होने नहीं देगा। तो आप piles को ठीक करना चाहते हैं तो परहेज़ बहुत ज़रूरी है, जिसमें जंक फूड वगैरह ना लें, तेल मसाला ज़्यादा ना लें। आप अगर कोई नशा करते हैं, अल्कोहल लेते हैं तो बिल्कुल ना लें। आप कोशिश करें कि आपका पेट साफ़ रहे, कॉन्स्टिपेशन ना हो, एसिडिटी की प्रॉब्लम ना हो, अम्लपित्त ना हो। और सबसे बड़ी चीज़ है कि आप एनएस की जगह सफाई रखें और जब लेटरिन जाते हैं तो ज़ोर ना लगाएं, तो आपकी बवासीर की प्रॉब्लम ठीक होने लगेगा। और ज़्यादा प्रॉब्लम है तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। वैसे जैसे मैंने बताया कि हमारी टीम भी इसकी इलाज करती है और हम इसकी बहुत बढ़िया ट्रीटमेंट देते हैं। शुरुआती लक्षण होता है वो देसी दवाई से भी ठीक कर देते हैं, बिना ऑपरेशन बिना चीर फाड़ के भी ठीक कर देते हैं। लेकिन जैसे जैसे आपके स्टेज बढ़ती जाएगी वैसे वैसे हम लोग उसकी प्रक्रिया को उसी हिसाब से करते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको जानकारी? आपको कोई प्रॉब्लम हो, piles से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं। हम आपकी समस्या को दूर करने की कोशिश करेंगे। आपको कैसा लगा वीडियो हमें कमेंट्स में बताएं और आगे शेयर करें जिससे और किसी को भी लाभ हो। थैंक यू, धन्यवाद।